हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल ExamPlayer में। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आपको पता है कि अभी फिलहाल हम लोग क्या करने जा रहे हैं भाई साहब, तो अभी हम लोग पढ़ने वाले हैं उपभोक्ता जागरण एवं संरक्षण। तो इसमें हम लोग ने जागरण को देख लिया था, उससे कुछ संरक्षण के कुछ नियम भी हम लोग ने देख लिए थे, कुछ मानक आप कह सकते हो मेरे दोस्त, कुछ कुछ मानक थे मेरे दोस्त, स्टैंडर्ड मानक, आ, उसको हमने देख लिया था वस्तु की शुद्धता के बारे में। तो आज हम लोग देखने वाले हैं कि हमें अपने संविधान की तरफ से है ना धारा छः के तहत कितने आपको अपने को अधिकार मिला, यानी उपभोक्ता के कितने अधिकार मिले हैं, उसके बारे में हम चर्चा करने वाले हैं। ओके, तो चलिए सबसे पहले सबको गुड इवनिंग, नमस्कार, सत श्री अकाल, वालेकुम सलाम बाबू मेरे। और सबसे बड़ी चीज़ कि आज मैं जा रहा हूँ घर, और अभी फ़िलहाल मैं हूँ घर पे, और आज है मेरे घर पूजा, इसी कारण से ये वीडियो रिकॉर्ड करके आपको देना पड़ रहा है। तो इसीलिए आप वीडियो को पूरी अच्छे तरीके से देखिएगा, समझने की कोशिश कीजिएगा, कोई दिक्कत होगा तो अगले दिन हम इसको कवर कर लेंगे। ओके, तो चलिए कार्यक्रम को शुरू करते हैं। जल्दी से सब कोई जुड़ जाइए फटाफट। ओके सर, फटाफट सब कोई जुड़ जाइए जल्दी से। तो हम लोग यहाँ पर देखने वाले हैं अपने को कितने अधिकार बाबू मेरे मिले हुए हैं। ओके ना, चलिए किधर गए सर? यस, यहाँ पर सर अपने को अपने संविधान की धारा छः के तहत, हम्म किसके तहत आओ मेरे, धारा छः के तहत अपने को कुछ अधिकार प्राप्त है, है ना। उपभोक्ता के तौर पर अपने को कुछ अधिकार प्राप्त है, और वो अधिकार भैया हमारे कौन कौन से हैं, जरा ध्यान से सुनना। आपसे पूछा जाएगा किस धारा के तहत जो है ना उपभोक्ता को सूचना का अधिकार है, किस धारा के तहत उपभोक्ता को सूचना का अधिकार है, आपसे ये प्रश्न पूछा जाएगा। तो बता देना धारा छह, इस महोदय को याद रखना, ठीक है ना सर, इस महोदय को याद रखना। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो सबसे पहले है सुरक्षा का अधिकार, दूसरा है जानकारी प्राप्त करने का अधिकार, तीसरा है चुनने का अधिकार, चौथा है सुनवाई का अधिकार, पांचवा है शिकायत निवारण का अधिकार, और छठा है उपभोक्ता शिक्षा का अधिकार। तो सबसे पहला जो है, ध्यान से सुनिएगा और गौर फरमाइएगा बाबू मेरे। ओके, सबसे पहला जो है बाबू मेरे, आपको इसमें कहा जा रहा है सुरक्षा का अधिकार। इसमें क्या है बाबू मेरे, इसके तहत जो है ना क्या दिया जाता है, जरा ध्यान से और प्यार से सुनिएगा सर। किसमें पड़ता है ये, उपभोक्ता के सुरक्षा से संदर्भ में है, सुरक्षा से संबंधित है। ये सुरक्षा का अधिकार जो है ये उपभोक्ता के सुरक्षा से संबंधित है। जैसे हम बात करते हैं मेरे दोस्त कि उपभोक्ता जो है ना इसमें अपने विक्रेता से, अपने उत्पादक से वो सभी जानकारियां जो है ना वो ले सकता है, है ना, वो सभी जानकारियां जो है ना वो वो ले सकता है। किससे मेरे दोस्त, उपभोक्ता से या फिर सर विक्रेता से, जिससे उसकी सुरक्षा हो, जिससे उसकी सुरक्षा जो है ना वो प्रदान हो। जैसे अगर हम लोग बात करें सर, जैसे मान लीजिए सर बिजली आपूर्ति में भैया हमारे क्या हो, अगर खराबी हो जाती है, तो वो अगर शॉर्ट सर्किट लग जाता है, शरीर को अगर क्षति पहुंच जाती है, या फिर हमारे संपत्ति को अगर क्षति पहुंच जाती है किसी प्रकार से, अगर मान लो कि सर अपने पास कोई बिजली का ये क्या बोलते हैं सर, कोई उपकरण है, स्त्री है, वो खराब हो गया, उसके कारण से अपने को क्षति पहुंच गई, क्लेम किसके ऊपर होगा सर, है ना, उत्पादक के ऊपर क्लेम हो सकता है। तो सबसे पहला अधिकार तो ये है। उसके बाद से अधिकार की बात करें, जैसे आप लोग आजकल देख रहे हो कि मोबाइल ब्लास्ट करने का सिलसिला जो है ना वो चल रहा था बीच बीच में, तो आपको पता होगा कि जब मोबाइल ब्लास्ट हो रहा था तो कंपनी जो है ना उसकी जो है ना क्या कर रही थी, मुआवजा दे रही थी, ठीक है, दे रही थी ना सर। क्यों? क्योंकि ये अधिकार में है। मुआवजा तो खैर आपको मिलेगा, लेकिन सबसे पहला अधिकार आपका है सर सुरक्षा का अधिकार। अगर कोई प्रोडक्ट अगर आप इस्तेमाल कर रहे हो, अगर उससे आपको हानि है तो कंपनी के को आप शिकायत जो है ना वो कर सकते हो, ठीक है ना। तो ये बाबू मेरे जो है ना वो होता है सर। या फिर अगर बात करें मेरे दोस्त की, अगर कोई डॉक्टर जो है ना वो अगर ऑपरेशन करता है, अगर कोई डॉक्टर ऑपरेशन कर रहा है और ऑपरेशन के दरमियान जो है ना क्या हो जाता है मेरे दोस्त, लापरवाही बरतता है, तो आप वहां पर जो है ना सख्त हो सकते हो, क्योंकि आपको सुरक्षा का अधिकार है, है ना, आपको अपनी सुरक्षा का अधिकार है। उस डॉक्टर को आप जो है ना समझा सकते हो, समझा क्या सकते हो यार, है ना, आप उसकी शिकायत जो है ना वो दर्ज कर सकते हो, ठीक है सर। इससे मरीज की सुरक्षा हो सकती है, ठीक है, या फिर किसी प्रकार की हानि इससे नहीं होगी। तो ये है सर आपको सुरक्षा का अधिकार। इसके संदर्भ में अपनी सुरक्षा के लिए भी हमारे आप जो भी कदम उठा लो, ठीक है, ये अधिकार बाबू मेरे आपको दिया गया है। उसके बाद से जानकारी प्राप्त करने का अधिकार, दूसरा नंबर अधिकार बाबू मेरे क्या है, जानकारी प्राप्त करने का अनुसार। इसका मतलब यह है सर कि उपभोक्ता को वे सभी आवश्यक सूचनाएं प्राप्त करने का अधिकार है जिसके आधार पर वह वस्तु या सेवाएं खरीदने का निर्णय करते हैं सर। अगर मान लो कि सर पैकेट आपके मतलब कोई सामान जो है ना आप खरीद रहे हो, उसका पैकेट खुला हुआ है, है ना, उसका पैकेट खुला हुआ है, तो आप उस सामान को आप नहीं ले सकते हो, ये आपका अधिकार है, ये आपका अधिकार है। तो आप पैकेट बंद है कि नहीं आप ये चेक कर सकते हो सर। उसके बाद से सर इस्तेमाल करने की अवधि उस पर आप देख सकते हो कि भैया हमारे उसका डेट कितना है, यानी उसका एक्सपायरी डेट बाबू मेरे कितना है, ये आप देख सकते हो। अगर ऐसा है तो आप छोड़ सकते हो उसको। गुणवत्ता भैया मेरे आप देख सकते हो, है ना, या फिर उससे आप पूछ सकते हो भैया मेरे उसके बारे में, आप उस प्रोडक्ट के बारे में आप जानकारी उससे ले सकते हो, उत्पादक से ले सकते हो सर, बाकायदा कंपनी से आप उसके बारे में जानकारी ले सकते हो, है ना। ये आपको अधिकार बाबू मेरे दिया गया, ये संविधान से अधिकार आपको प्राप्त है, ठीक है। तो ये है मेरे दोस्त सूचना का अधिकार, यानी अपने वस्तु के बारे में जो वस्तु खरीदने जा रहे हो उसके बारे में पूरी जानकारी लेने का आपको अधिकार है। ये अधिकार कौन दे रहा है, तो अपने संविधान के अधिनियम अधिनियम की धारा छह के अंतर्गत हमको ये अधिकार दिया गया है, है ना। उपभोक्ता संरक्षण के अधिनियम छह के तहत भी हम धारा छह के तहत जो है ना अपने को ये अधिकार दिया गया है कि हम जो वस्तु खरीद रहे हैं उसके बारे में अपने को पूरी जानकारी होनी चाहिए। क्लियर।
उसके बाद से आता है मेरा चुनने का अधिकार। अब चुनने के अधिकार में क्या है मेरे दोस्त, जरा समझने की कोशिश करना। चुनने का अधिकार यह है सर कि उपभोक्ता अपने अधिकार के अंतर्गत विभिन्न निर्माताओं द्वारा निर्मित विभिन्न ब्रांड, किस्म, गुण, रूप, रंग, आकार तथा मूल्य की वस्तुओं में से किसी भी वस्तु का चुनाव कर सकता है। आप फोर्स नहीं कर सकते हो। जैसे दुकान पे हम जा रहे हैं, दुकान पे हम जा रहे हैं तो कह रहे हैं नहीं नहीं ये मत लीजिए, ये वाला ले लीजिए, है ना। नहीं होता सर कि ये वाला बढ़िया है, इससे बेहतर ये है, इससे बेहतर ये है, यानी वो फोर्स नहीं कर सकते हैं। आप, आप जो है ना स्वतंत्र हैं चुनने के लिए, है ना, आप स्वतंत्र हैं चुनने के लिए, कोई सा भी वस्तु आप अपने मन से अपने पसंद से चुन सकते हो, है ना, कोई फोर्स आपको नहीं कर सकता, ठीक है। तो चुनने का अधिकार आपके पास होना चाहिए। सुनवाई का अधिकार, सुनवाई का अधिकार में क्या है मेरे दोस्त कि अगर उपभोक्ता अपने हितों को प्रभावित करने वाली सभी बातों को उपयुक्त मंचों के समक्ष जो है ना प्रस्तुत करने का अधिकार रखता है। उपभोक्ता को अपने, अपने को मंचों के साथ जुड़कर अपनी बातों को रखनी चाहिए। यानी कहने का मतलब अगर कहीं जो है ना आपके साथ धोखाधड़ी हो गई है, कहीं आपके साथ धोखाधड़ी हो गई है, है ना, किसी ने आपको धोखा दे दिया है, अब प्यार मोहब्बत में धोखा मत समझ लेना यार, है ना, हम अब कहो सर हम लोग भी तो उपभोक्ता है, है ना, तो ऐसा मत समझ लेना, ऐसी बात उसमें नहीं है। हम कह रहे हैं सर प्रोडक्ट यानी किसके प्रोडक्ट के मामले में, यानी ये उत्पाद के मामले में, यानी उपभोग की वस्तुओं के मामले में अगर आपके साथ कहीं धोखाधड़ी हुई है तो उसके लिए जो है ना आप उप, ये उपयुक्त मंचों पे जा सकते हैं, आप उनकी शिकायत जो है ना आप कर सकते हो, आपकी सुनवाई होगी, ठीक है। उसके बाद से आपको शिकायत निवारण का अधिकार, शिकायत निवारण का अधिकार में क्या है मेरे दोस्त कि यह अधिकार लोगों को आश्वासन प्रदान करता है कि क्रय की गई वस्तु या सेवा उचित ढंग की अगर नहीं निकली तो उसके बदले जो है ना आपको मुआवजा दिया जाएगा। कमाल का है ना सर, ये सुनाई सुनवाई का अधिकार, शिकायत का निवारण का अधिकार यह है सर कि अगर आपके साथ धोखाधड़ी हो गई है, अगर आपको वस्तु जो है ना वो उचित मूल्य पे या फिर सही ढंग की नहीं मिली है तो आप जो है ना शिकायत कर सकते हो, आपकी मतलब क्या कर सकते, सॉरी आप शिकायत कर सकते हो, आपकी शिकायत सुनी जाएगी, ठीक है। उसके बाद सर उपभोक्ता शिक्षा का अधिकार, सबसे बढ़िया और सबसे अहम यह है सर कि उपभोक्ता शिक्षा का अधिकार यह है कि उपभोक्ता शिक्षा का अधिकार के अंतर्गत जो है ना किसी भी वस्तु के मूल्य, उसकी योग्यता, कोटि तथा सेवा की जानकारी एवं अधिकारों से ज्ञान प्राप्ति की सुविधा जैसे जैसे आती है, जिस माध्यम में, जिस माध्यम से वो शिक्षित होता है, उपभोक्ता धोखाधड़ी से वो बच सकता है, वैसी शिक्षा उनको मिलनी चाहिए, वैसी शिक्षा उनको मिलनी चाहिए। समझ रहे हो मेरे दोस्त, उनको वैसी शिक्षा मिलनी चाहिए। तो उसके लिए क्या करना होगा मेरे दोस्त, अपने को जागरूकता फैलाना होगा, है ना, उसके लिए अपने को जागरूकता फैलाना होगा। हमारे कहने का मतलब ये है कि अगर कोई प्रोडक्ट आपके पास है, कोई वस्तु आपके पास है, तो इसके, इसके गुण के बारे में, है ना, इसके एक्सपायरी डेट के बारे में, ठीक है, इसमें क्या-क्या धोखाधड़ी हो सकती है, किस प्रकार से आपको बचाया जा सकता है बाजार के धोखाधड़ी से, इन सब के बारे में आपको शिक्षा लेने का अधिकार है।
है ना, आपको सजग होने का अधिकार है, ठीक है ना। आप अपनी सुरक्षा के लिए कुछ भी कर सकते हैं। कुछ भी करने का मतलब आपको जो अधिकार दिया गया है उसी के तहत आप कुछ भी कर सकते हैं, समझ रहे हैं ना बात है सर। तो ये कुछ अधिकार बाबू मेरे आपको दिए गए हैं जिसके तहत जो है ना आप एक सजग उपभोक्ता बन सकते हो। क्या बन सकते हो बाबू? आप एक सजग उपभोक्ता जो है ना, आप एक सजग उपभोक्ता बाबू मेरे आप बन सकते हो इन सब अधिकारों के तहत। बोलो चीजें क्लियर सर? चीजें क्लियर ना? इसको एक बार फिर से आप देखिएगा, ठीक है ना सर। तो ये आपके कुछ अधिकार दिए गए हैं उपभोक्ता के तौर पे, आपको कुछ अधिकार दिए गए हैं जिसको आपको अच्छे तरीके से समझना है। बोल बाबू क्लियर ना? क्लियर? ओके सर। अब थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं मेरे दोस्त कि अगर आप वो उपभोक्ता हैं तो आपके क्या कर्तव्य होने चाहिए, ठीक है। अगर आप एक उपभोक्ता हैं तो आपके कर्तव्य क्या होने चाहिए एक उपभोक्ता के तौर पे, चलिए उसको देखते हैं सर। तो उपभोक्ता के तौर पे आपके क्या कर्तव्य होने चाहिए, सबसे पहले इसको समझने की बात है सर, है ना। इसमें क्या है मामला सर कि जैसे उपभोक्ता जब कोई वस्तु खरीदता है तो यह आवश्यक है कि उस वस्तु की रसीद अवश्य ले, है ना, रसीद अवश्य ले मेरे दोस्त। रसीद लेने से दो फायदे होते हैं सर, रसीद लेने से दो फायदे होते हैं। एक फायदा कि वो मनी जो है ना वो ब्लैक मनी में नहीं जाएगा। आप जब बिना रसीद का सामान खरीदते हो तो वो इंसान जो है ना, यानी वो दुकानदार जो है ना, वो टैक्स की चोरी करता है, टैक्स की चोरी करता है। आपसे तो टैक्स की पैसा ले लिया, लेकिन वो टैक्स का पैसा जो है ना वो आगे फॉरवर्ड नहीं करता है, समझ रहे हो सर। तो कुछ पैसों के लिए जो है ना वो लोग जो है ना रसीद नहीं देते। जब रसीद देंगे इसका मतलब समझ लेना मैं दोस्त कि रसीद जब कट गया तो इसका मतलब वो दुकानदार को टैक्स देना पड़ेगा सरकार को, है ना। और आपने तो उसको टैक्स दे दिया है भाई, आपने तो टैक्स दे दिया, तो आप जब टैक्स देते हो लेकिन वो रसीद नहीं देता, इसका मतलब वो क्या करता है मेरे दोस्त, उस टैक्स की चोरी कर लेता है, ठीक है। तो इसलिए सजग उपभोक्ता की यही पहचान है सर कि आप सबसे पहले कोई वस्तु की खरीदारी करते हैं तो आप रसीद अवश्य लें, ठीक है। उसके बाद से सर, उसके बाद से वस्तु की गुणवत्ता की जांच करनी है सर आपको, है ना। ब्रांड देखना है सर, कौन से ब्रांड है, अच्छा है बुरा है क्या है सर। मात्रा देख लेनी है सर, शुद्धता देख लेनी है, उसके ऊपर मानक देख लेना है सर, है ना, कि आईएसआई का है, एक मार्क है, हॉल मार्क है, किस क्या खरीदने जा रहे हो उस हिसाब से मानक देख लेना है सर। माप तौल, उत्पाद का माप तौल देख लेना है, या फिर सर निर्माण की तिथि आपको देख लेनी है सर, है ना। माप तौल देखना है, उत्पाद या फिर निर्माण की तिथि देखना है, उपभोग की अंतिम तिथि भी देखना है, यानी एक्सपायरी डेट भी देखना है सर। गारंटी या फिर वारंटी देख लेना है सर, है ना। गारंटी या फिर वारंटी पेपर भी भैया मेरे आपको देख लेना है, उसकी गुणवत्ता का निशान भैया मेरे आपको जो है ना वो देख लेना है। जैसे आईएसआई उस पर है कि नहीं है सर, एक मार्क है कि नहीं है सर, बुल मार्क है कि नहीं है सर, हॉल मार्क है कि नहीं है सर, और मूल्य की दृष्टि से किसी प्रकार का दोष तो उसमें नहीं है सर, अपूर्णता तो नहीं है उसमें। अगर ऐसा आप पाते हैं तो आप जो है ना सतर्क हो जाए, है ना। आप क्या मेरे दोस्त, सतर्क हो जाए और अपने अंदर जागरूकता रखें, तब आप एक क्या कहलाओगे मेरे दोस्त, एक आप सजग उपभोक्ता कहलाओगे। तो उपभोक्ता के तौर पे आपके ये कुछ जिम्मेवारी है। पहला काम आपको रसीद लेना है, दूसरा काम गुणवत्ता देखना है, ब्रांड देखना है, उसकी मात्रा देखनी है, उसका वैल्यू देखना है, उसकी उत्पादन की तिथि देखनी है, एक्सपायरी डेट देखना है, उसके गारंटी के पेपर देखना है, उस पर जितने भी मानक चिन्ह जो होते हैं वो देखना है सर, उसकी शुद्धता के लिए। ये तमाम तरह की चीजें आपको जांच कर लेने हैं, उसके बाद ही प्रोडक्ट खरीदने हैं। अगर इसमें किसी प्रकार की आप जो है ना अपूर्णता पाते हैं तो आप उस प्रोडक्ट को नहीं खरीदेंगे। बोलो समझे कि नहीं समझे? तो आप जो है ना सजग उपभोक्ता कहलाओगे, आपके ये कर्तव्य है। बोलो चीजें क्लियर सर? जल्दी से बता दो फटाफट, एक बार इसको देख लो। ओके, अब बढ़ते हैं मेरे तो ध्यान से सुनना सर कि अगर आप जो है ना किसी प्रकार के धोखाधड़ी के शिकार हो जाते हैं तो आप शिकायत जो है ना कहाँ करोगे, ठीक है, ध्यान से सुनना। अगर आप किसी धोखाधड़ी के शिकार हो जाते हैं तो आपको शिकायत कहाँ करना है? अगर उपभोक्ता के तौर पे अगर आपके साथ कहीं धोखाधड़ी हो जाती है तो आप शिकायत कहाँ करोगे? तो उसके लिए भी हमारे उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ छियासी के तहत जो है ना उपभोक्ता को उनकी शिकायतों का निवारण करने के लिए भी हमारे एक व्यवस्था दी गई है सर। तीन स्तरीय यानी त्रिस्तरीय व्यवस्था बाबू मेरे दी गई है, है ना। कितनी स्तरीय व्यवस्था बाबू? तो त्रिस्तरीय व्यवस्था बाबू मेरे दी गई है, जिसमें राष्ट्रीय स्तर पर राष्ट्रीय आयोग का निर्माण किया गया है। सब चीज बताएंगे, थोड़ा सा पेशेंस रखना, ठीक है। राष्ट्रीय स्तर पर राष्ट्रीय आयोग की जो है ना क्या किया गया है मेरे दोस्त, यहाँ पर निर्माण किया गया। आपको मैं अगर बताऊं बाबू मेरे, तो राष्ट्रीय आयोग में सर अगर देखा जाए, ध्यान से सुनना मेरे दोस्त, तो राष्ट्रीय आयोग में अगर राशि एक करोड़ से ऊपर है, कितना सर? अगर एक करोड़ से है ना, अगर एक करोड़, अगर एक करोड़ से भैया मेरे क्या है मेरे दोस्त, करोड़, करोड़ से अगर अधिक की राशि है, अगर इतना में आपको धोखाधड़ी हुआ है तो आप कहाँ जाओगे? राष्ट्रीय स्तर पर या फिर राष्ट्रीय आयोग में आप संपर्क करोगे, वहां पर शिकायत अपना दर्ज करवाओगे, ठीक है सर, वहां पर शिकायत अपना दर्ज करवाओगे। अगर मैं आपको बताऊं, जरा ध्यान से सुनना मेरे दोस्त, सबको मिलकर सर, हाँ। अब और ये राष्ट्रीय आयोग जो है ना अभी अपने देश में मात्र कितने हैं सर, ये एक है, है ना, एक राष्ट्रीय आयोग अपने पास जो है ना वो मौजूद है। तो सबसे पहले हमको ये बताइए आप लोग सर, है ना, एक राष्ट्रीय आयोग भी हमारे अपने पास है अभी फिलहाल, ठीक है ना सर। कितने राष्ट्रीय आयोग है अपने पास? एक राष्ट्रीय आयोग है। और एक करोड़ से जब ऊपर की राशि के साथ जो है ना आपके साथ धोखाधड़ी हुआ है तो आप राष्ट्रीय आयोग में जाओगे, ठीक है। उसके बाद से आता है सर दूसरा राज्य स्तरीय, बोले तो राज्य स्तरीय आयोग, ठीक है सर, राज्य स्तरीय आयोग। तो इसमें मामला क्या है सर कि जब आपका बीस लाख से अधिक लेकिन एक करोड़ से कम, है ना, क्या बाबू मेरे, बीस लाख से अधिक यानी बीस लाख से अधिक, ठीक है, बीस लाख से अधिक, ओके, बीस लाख से अधिक, यह हम सर क्या एक करोड़ से कम, करोड़ से कम, 20 लाख से अधिक और एक करोड़ से कम का मामला है अगर आपका, इस प्रकार से अगर धोखाधड़ी हुआ है तो आप संपर्क करोगे राज्य स्तरीय आयोग पे। कहाँ सर? तो राज्य स्तरीय आयोग में भैया हमारे आप संपर्क करोगे। अभी देश में 35 राज्य स्तरीय आयोग जो है ना वो कार्यरत है। कितने बाबू मेरे? 35 राज्य स्तरीय आयोग, राज्य आयोग कह सकते हो इसको, ठीक है ना, राज, ओके सर। तो अभी 35 राज्य आयोग बाबू मेरे अभी कार्यरत है, ठीक है, अपने पास 35 है, ठीक है। तो इसमें कैसा मामला जाएगा? तो 20 लाख से अधिक और एक करोड़ से कम, 20 लाख से अधिक और एक करोड़ से कम, ठीक है। उसके बाद से तीसरा जो है जिला स्तर पर जिला मंच कहो या फिर जिला फोरम कहते हैं, ठीक है, जिला मंच कहो या फिर जिला फोरम कहते हैं। तो इसमें भी हमारा मामला कितने का जाएगा, मामला धोखाधड़ी कितने का हुआ है इसको देखना है सर। तो अगर मामला सर 20 लाख से कम का है, अगर मामला सर कितने का सर 20 लाख से कम का है, कितना के भैया मेरे 20 लाख से कम का मामला है मेरे दोस्तों, आप यहाँ पर शिकायत बाबू मेरे कर सकते हो। और पता है सर ये कितने कार्यरत है अभी अपने पास? तो अपने पास पांच सौ बिरासी जिला फोरम कार्यरत है, पांच सौ बिरासी जिला फोरम जो है ना भैया हमारे वो कार्यरत है, है ना, जिला फोरम जो है ना भैया हमारे वो अभी कार्यरत है। यानी यहाँ पर शिकायत करने के लिए आपको त्रिस्तरीय व्यवस्था स्थापित की गई है। अगर आपके साथ किसी प्रकार का धोखाधड़ी होता है, किसी प्रकार का छल अगर होता है मार्केट में, तो आप जो है ना यहाँ पर शिकायत कर सकते हो। अगर 20 लाख से कम है और बाकी तो कंज्यूमर उपभोक्ता फोरम तो है ही है सर, हम्म, आप जिला में जाके शिकायत कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है सर। 20 लाख से कम भैया हमारे कुछ भी हो सकता है, है ना, 20 लाख से कम कुछ भी हो सकता है, 100 रुपये, 20 रुपये, 30 रुपये, 40 रुपये, 50 रुपये, मतलब 20 लाख से कम, है ना, 20 लाख तक जिला में आप कंप्लेन कर सकते हो। चीजें क्लियर सर? तो ये भैया हमारे अपने पास जो है ना इस अधिनियम के तहत त्रिस्तरीय व्यवस्था स्थापित की गई, जिससे उपभोक्ता को ये जो है ना ये आ, क्या कह सकते हो मैं दोस्त, एक सुरक्षा प्रदान किया गया। ओके सर, चीजें क्लियर ना? तो आपसे पूछा जाएगा, बताइए सर उपभोक्ता संरक्षण के लिए सर राज्य में, सॉरी देश में सर किस प्रकार की व्यवस्था की गई? तो त्रिस्तरीय व्यवस्था बाबू मेरे की गई है। ओके, तो याद रखना इस चीज को। आगे बढ़े, उसके बाद से बाबू मेरे अब आता जरा ध्यान से और प्यार से सुनना। अब सारी चीजें खत्म हो गई सर, शिकायत कैसे करोगे और किन स्थितियों में करोगे, देखो मैं बता रहा हूं सर, सुनो जरा ध्यान से सर, गौर से सुनना। पेज नंबर 161 निकाल लेना। ओके, पेज नंबर 161 में निकाल लेना, एक बॉक्स मिलेगा और एक बॉक्स मिलेगा, आपसे पूछा जाएगा सर कि आपको शिकायत कैसे करनी है, तो यहां पर आपको मिल जाएगा सर। जैसे किसी व्यापारी द्वारा अनुचित या फिर प्रतिबंधात्मक पद्धति के किसी प्रयोग करने से यदि आपको हानि या फिर क्षति पहुंचती है, आप शिकायत कर सकते हो। यदि खरीदे गए सामान में कोई खराबी है और वो दुकानदार नहीं ले रहा है या फिर दुकानदार के साथ जो ना वो बकझक हो रहा है, है ना, तो आप जाके शिकायत कर सकते हो। किराए पर ली गई या फिर उपयोग की गई सेवाओं में किसी भी प्रकार की अगर कमी पाई गई है तो आप कंप्लेन कर सकते हो, ठीक है ना। अगर वो स्वीकार नहीं करता है तब, ऐसा नहीं कि भाई स्वीकार उससे बोले भी नहीं और चल दिए कूद के <laughs> <laughs> ऐसा नहीं होना चाहिए। उससे बोलना भाई, अगर वो स्वीकार कर लेता है तो ठीक है, नहीं अगर अड़ियल जैसा अनिल वाला मामले में है ना, जिससे भैया हमने सौ रुपये का तेल पच्चीस पच्चीस हजार का जुर्माना लगा था, वैसे नहीं होना चाहिए। तो वो अड़ियल था, अड़ गया था कि नहीं हम नहीं बदलेंगे, तो अनिल जो है ना वो आगे बढ़ा था, तब जाके उसको पच्चीस हजार का जुर्माना लगा था, ठीक है सर। तो किराए पर ली गई या फिर सर उपभोग की गई सेवाओं में अगर किसी प्रकार की कमी पाई जाती है तो आप कंप्लेन कर सकते हो, क्लियर, आप कंप्लेन कर सकते हो। उसके बाद है सर, यदि आपसे प्रदर्शित मूल्य अथवा लागू कानून द्वारा अथवा इसके मूल्य से अधिक मूल्य लिया गया हो, यानी एमआरपी यानी मैक्सिमम रिटेल प्राइस में से अगर अधिक आपसे है ना पैसा दिया जा ये लिया जा रहा है सर, एमआरपी से अगर अधिक पैसा लिया जा रहा है तो आप शिकायत कर सकते हैं, ठीक है सर। उसके बाद से यदि किसी कानून का उल्लंघन करते हुए जीवन तथा सुरक्षा के जोखिम पैदा करने वाला सामान जनता को बेचा जा रहा है, है ना, जैसे ड्रग्स व्रग्स जो है ना, ड्रग्स गांजा ये सब जो है ना सामान अगर बेचा जा रहा है जनता को, या फिर किसी ऐसे प्रोडक्ट से जिससे जनता को हानि हो, जिसे अपने जान की मतलब ये क्या बोलते हैं सर, हानि हो, तो उस स्थिति में आप कंप्लेन जो है ना वो कर सकते हो। उस स्थिति में आप कंप्लेन बाबू मेरे कर सकते हो। चीजें क्लियर ना सर। अब आपको शिकायत कैसे की जाए है ना, ये भी आपके सामने जो है ना पेज नंबर निकाल लेना, आपको यहाँ से मिल जाएगा सर। अब इसके बाद से सर यहाँ पर आपको शिकायत कैसे करनी है, पेज नंबर यहाँ पर मैं लिख देता हूँ सर, शिकायत, शिकायत है ना किन स्थितियों में किया जाए, स्थितियों में में किया जाए। पेज नंबर कितना पे है सर, स्थितियों में किया जाए। पेज नंबर कितना है जल्दी से बताओ सर, पेज नंबर एक सौ इकसठ, ठीक है। अब चलो सर पेज नंबर निकाल लो एक सौ बासठ। पेज नंबर एक सौ बासठ में बाबू मेरे एक बॉक्स मिलेगा जिसमें शिकायत कैसे की जाए, है ना। इसमें कहा जाएगा सर शिकायत कैसे की जाए, शिकायत कैसे की जाए। ओके बाबू, तो यहाँ पर आपसे बोला जाएगा शिकायत कैसे की जाए, ठीक है। तो इसमें देखो सर शिकायत की स्थिति, सबसे पहले सर शिकायत सादे कागज पर की जा सकती है। शिकायत जो है ना सादे कागज पर आप ले सकते हो सर, उस पर आप लिख सकते हो अपने एप्लीकेशन। शिकायत में निम्नलिखित विवरण होना चाहिए। क्या क्या विवरण होना चाहिए सुनो। पहला चीज, शिकायतकर्ताओं तथा विपरीत पार्टी के नाम का विवरण तथा पता होना चाहिए। यानी आप शिकायत कर रहे हो तो आपका भी नाम वहां पर होना चाहिए और साथ में किसके लिए शिकायत कर रहे हो उसका भी नाम उसमें दर्ज होना चाहिए और उसका पता भी होना चाहिए, अपना भी पता उसका भी पता बाबू मेरे होना चाहिए। तो पहला काम आपको ये करना है जब एप्लीकेशन आप लिख रहे हो तो। दूसरा, शिकायत से संबंधित तथ्य एवं यह सब कब और कहाँ हुआ, यानी आप किस संदर्भ में शिकायत कर रहे हो, यानी कहने का मतलब आपके पास जो प्रोडक्ट मिला है उसमें किस किस चीज की कमी पाई गई है, है ना, क्या उसकी शुद्धता में कमी है, है ना, या फिर वजन में कमी है, उसकी गुणवत्ता में कमी है, या फिर अन्य प्रकार की कोई अगर कमी है तो, तो वो सारे विवरण उसमें होने चाहिए। और इसके साथ साथ वो कहाँ और कब घटित हुई है, है ना, वो विवरण आपके एप्लीकेशन में होने चाहिए। उसके बाद शिकायत में उल्लेखित आरोपों के समर्थन में दस्तावेज, यानी उसके लिए जो अगर मान लो सर शिकायत आप कर रहे हो तो उसके लिए आपके पास क्या होने चाहिए सर, आपके लिए प्रूफ होने चाहिए, उसके संबंधित प्रूफ होने चाहिए आपके पास, तो वो सारे कागजात आपको जुटा लेने हैं। उसके बाद से सर शिकायत पर शिकायतकर्ताओं अथवा उसके प्रति प्राधिकृत एजेंट के हस्ताक्षर होने चाहिए, यानी कहने का मतलब अगर शिकायत आप कर रहे हो तो आपका सिग्नेचर वहां पर होना चाहिए, या फिर आपके द्वारा कोई अगर नियुक्त किया गया कोई अधिकारी है तो उनके सिग्नेचर उस पर बाबू मेरे वो होने चाहिए। और अपनी शिकायत भेजे ताकि उसका संबंध, मतलब शिकायत आपको भेज देना सर, है ना, इन फॉर्म में आपके देख लेना कितने का जो है ना आपको चूना लगाया गया, उसके हिसाब से आप यहाँ पर यहाँ पर शिकायत कर सकते हो, है ना। इसमें आप देख लेना कितने का चूना लगा है, उसके हिसाब से आप यहाँ पर शिकायत बाबू मेरे कर सकते हो। ओके ना, इतनी सी बातें समझ में आई, जल्दी से बताओ भाई, आई कि नहीं आई। अब चलो सर, उसके बाद बाबू मेरे अपने पास एक आता है सर आर्थिक शोषण एवं उसका नि, नि, निराकरण करने के लिए। अब सर आर्थिक शोषण भी तो हो रहा है सर, अब उसका नि, निराकरण कैसे होगा, तो इसके लिए दो अधिनियम भैया मेरे बनाएगा, है ना, दो आयोग बनाएगा। इसके लिए कितने आयोग बनाए गए मेरे दोस्त, आर्थिक शोषण और किसके लिए मेरे दोस्त, उसका निराकरण के लिए भैया मेरे दो ये आयोग बनाया गया। एक बनाया गया सर मानवाधिकार, क्या बनाया गया, एक मानवाधिकार आयोग बनाया गया सर, मानव के अधिकार की लड़ना, है ना। चलो मानवाधिकार सर, चीजें क्लियर सर। ये बना था मेरे दोस्त, याद रखना, ये सन, ये 12 अक्टूबर है ना, ये आपसे पूछा जाता है, इसीलिए मैं यहाँ पे उन्नीस सौ तिरानवे में बना था, ठीक है सर, ये 12 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानवे में। और दूसरा जो है मेरे दोस्त सूचना का आयोग, है ना, सूचना आयोग, ये भी बना था मेरे दोस्त, ठीक है ना। ये मानव के अधिकार की रक्षा करता है, मनुष्य के अधिकार की रक्षा करता है सर। ये बना था मेरे दोस्त 2005 में, ठीक है ना, याद रखना, ये प्रश्न पूछे जाते हैं यहाँ से सर। अब अच्छे तरीके से समझने की कोशिश करना कि मानवाधिकार आयोग क्या है बाबू मेरे, मैं यहाँ से पढ़ रहा हूं क्योंकि ये पढ़ना जरूरी है, ठीक है। अब सुनो, पेज नंबर एक सौ पैंसठ बाबू मेरे निकाल लेना, ठीक है। आपको यहाँ से पेज नंबर कितना हो, पेज नंबर एक सौ पैंसठ पे बाबू मेरे आप निकाल लेना, इसको पढ़ना एक बार, ठीक है। जितना पेज नंबर मैं बता रहा हूँ उसको पढ़ना, ऐसा नहीं कि छोड़ देना यूं ही, है ना, यूं ही नहीं छोड़ना, समझ रहे हो ना, यूं ही उसको नहीं छोड़ना है। तो आपको अच्छे तरीके से इसको एक बार देख लेना, एक बार पढ़ लेना। तो सुनो भाई सबको मिलकर, हमारे देश में राष्ट्रीय स्तर पर एक उच्चतम संस्था है जो मानवीय अधिकारों की रक्षा करता है और उनके अधिकार से संबंधित हितों के लिए सुरक्षा प्रदान करती है। इस संस्था को राष्ट्रीय मानवाधिकार कहते हैं सर। यानी मानवों की, आप कह सकते हो या फिर मनुष्यों की अधिकारों की जो रक्षा करता है वो है सर मानवाधिकार।
ठीक है, अब क्या है मेरे दोस्त, राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग का महत्व इस बात से बढ़ जाता है कि इसके अध्यक्ष भारत के उच्चतम न्यायालय, ध्यान से सुनना मेरे दोस्त, इसके अध्यक्ष भारत भारत के उच्चतम न्यायालय के अवकाश प्राप्त प्रधान न्यायाधीश होते हैं, है ना। मानवाधिकार के भैया हमारे अध्यक्ष कौन होते हैं बता दो, है ना। सबसे पहले भैया हमारे अगर बात किया जाए मानवाधिकार के अध्यक्ष बाबू मेरे कौन होते हैं, तो अवकाश प्राप्त बोले तो वो अगर रिटायर्ड हो गए मेरे दोस्त, है ना, रिटायर्ड हो गया मेरे दोस्त के अध्यक्ष कौन होता है मेरे दोस्त, जल्दी से बता दो, आप लिख लेना मेरे दोस्त। इसके अध्यक्ष रिटायर्ड सुप्रीम कोर्ट के रिटायर्ड बाबू मेरे कौन होते हैं, जज या जज होते हैं, या फिर कह सकते हैं न्यायाधीश होते हैं। इसके अध्यक्ष भैया मेरे सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश होते हैं, ठीक है सर, सुप्रीम कोर्ट के ऐसे लिखे सर, सुप्रीम लिख दे, लिख देते हैं सर, सुप्रीम कोर्ट के, है ना, सेवा आप कह सकते हो मेरे दोस्त अवकाश प्राप्त प्रधान, अवकाश प्राप्त प्रधान मुख्य न्यायाधीश की बात हो रही है, प्रधान न्यायाधीश होते हैं, होते हैं किसके सर, मानवाधिकार के अध्यक्ष। सबसे बड़ी बात यही है सर। इसी तरह देश के प्रत्येक राज्य में राज्य मानवाधिकारों का भी गठन किया गया है, जो देश के नागरिकों के अधिकारों और उनकी सुरक्षा की बातों को देखती है और उनके अधिकारों की रक्षा बाबू मेरे करती है। इसी आधार पर आगे चलकर मेरे दोस्त महिलाओं के ऊपर हुए अत्याचारों के लिए जो है ना, उनके शोषण के लिए जो है ना, मतलब शोषण के लिए नहीं, मतलब शोषण के विरुद्ध की बात हो रही है सर, है ना, शोषण से संबंधित शिकायत के निराकरण के लिए भैया हमारे देश के में राष्ट्रीय महिला आयोग तथा राज्य महिला आयोग का निर्माण किया गया है। मानवाधिकार तो है ही सर, अब आगे चल के महिलाओं का भी शोषण होने लगा सर, महिलाओं के ऊपर अत्याचार होने लगा, तो उनके शिकायत संबंधी जो है ना एक आयोग बना बनाया गया मेरे दोस्त, जिसको हम लोग राष्ट्रीय महिला आयोग कहते हैं। और एक राज्य स्तर पर बाबू मेरे क्या बना दिया गया सर, राज्य महिला आयोग बना दिया गया। तो ये दो आयोग जो है ना हमारे किसके सर, ये तीन, एक तो मानवाधिकार, ये हमारी अधिकारों की रक्षा करता है, उसका से महिला आयोग भी है जो महिलाओं की रक्षा करता है, राष्ट्रीय स्तर पे भी है और राज्य स्तर पे भी है। तो सर ये मानवाधिकार है जो अपने को शोषण से बचाता है, उत्पीड़न से बचाता है, है ना, अत्याचार से बचाता है, हमारे अधिकारों के हनन होने से बचाता है। कौन मेरे दोस्त, ये मानवाधिकार, ठीक है। उसके बाद से अब उसके साथ साथ मेरे दोस्त सूचना का अधिकार, दूसरा क्या आता है मेरे दोस्त, दूसरा आता है सर सूचना का अधिकार। सूचना का अधिकार में क्या है, बस इतनी सी बात है, थोड़ी सी समझ लीजिए। इसमें मामला यह है सर कि उपभोक्ता अपने अधिकारों की रक्षा तभी कर सकते हैं जब उन्हें उपभोग की वस्तुओं और सेवाओं के उत्पाद संबंधित सूचना उपलब्ध हो। यानी आप अपने अधिकारों की रक्षा कब कब कर सकते हो सर, कि मान लो कि कोई प्रोडक्ट आप इस्तेमाल करने जा रहे हो, कोई सा भी प्रोडक्ट हो, अगर आप उसको इस्तेमाल करने जा रहे हो और उसमें आपको कैसे पता चलेगा कि वो गलत है सही है? तो आपको उस प्रोडक्ट के बारे में पूरी जानकारी होनी चाहिए। जब पूरी जानकारी होगी तभी जो है ना आप अपने अधिकारों की रक्षा कर सकते हो, अदरवाइज कैसे कर पाओगे बताओ, कर पाओगे क्या? नहीं कर पाओगे। तो इसलिए मेरे दोस्त, मेरे भाई, आपको सबसे पहले सूचना जो है ना वो होना चाहिए। और इसके शिकायत के लिए है ना, अगर आपको किसी वस्तु के भैया मेरे बारे में आपको पूरी जानकारी चाहिए तो उसके लिए जो है ना आप क्या कर सकते हो, दो आपको आयोग बनाए गए सर, एक राष्ट्रीय सूचना आयोग, एक राज्य सूचना आयोग, यानी राज्य स्तरीय एक राज्य सूचना आयोग, एक राष्ट्रीय स्तरीय पे भैया मेरे ये आ, देश स्तर पे, राष्ट्रीय स्तर पे राष्ट्रीय सूचना आयोग बाबू मेरे वो बनाया गया। यहाँ पर आप जाके शिकायत दर्ज कर सकते हैं और उस वस्तु के बारे में पूरी जानकारी जो है ना आप ले सकते हो। इस प्रकार से आप अपने अधिकारों की रक्षा कर सकते हो। ठीक है सर, ये सब जो है ना आपको पेज नंबर एक पे मिल जाएगा। ठीक है, अब इसके बाद से बाबू मेरे आता है, जरा ध्यान से और प्यार से सुनना। इसके बाद बाबू मेरे आता है अपने पास सूचना का अधिकार क्या है, पेज नंबर बाबू मेरे एक पे है, आप इस बॉक्स को पढ़ लेना। ठीक है सर, पेज नंबर एक पे है सर, आप इस बॉक्स बाबू मेरे पढ़ लेना, यहाँ से चीजें मिल जाएगी। चलिए, एक चीज है जो सबसे इंपॉर्टेंट है जो मैं आपको बताना भूल गया सर, जो सबसे महत्वपूर्ण है और वो प्रश्न बाबू मेरे पूछा गया है, उसको जानना जरूरी है सर। सुनिएगा, सबसे पहले अगर बात करें हम, अरे यार कहाँ गया वो, ये जो है ना, एक मिनट रुक जाओ, किताब भी है ना अब दूसरा लेना पड़ेगा यार, किताब फट गए हैं सर। हम्म चलिए, एक प्रश्न बाबू मेरे एक जो है ना यहाँ से प्रश्न पूछा जाता है जो मैं आपको बता देता हूँ, यहीं पे लगे हाथ। ठीक है, सुनो मेरे दोस्त, आपसे पूछा जाएगा सर राष्ट्रीय उपभोक्ता हेल्पलाइन नंबर क्या है सर, है ना, आपसे पूछा जाता है सर, ये पूछा गया है एक बार, याद रखना, राष्ट्रीय उपभोक्ता हेल्पलाइन नंबर फ्री है सर, ये टोल फ्री है, इस पे आप कॉल सक, कर सकते हो सर, है ना, हेल्पलाइन नंबर है ना, हेल्पलाइन नंबर कितना है मेरे दोस्त, तो याद रखना इस बात को, 1800, ठीक है, 11 और 4000, ठीक है, तो इसको भी हमारे याद रखना। और ये किसके लिए सर, तो बीएसएनएल से आप कर सकते हो सर और एमटीएनएल से कर सकते हो, ये दो कंपनियां, तो इसके लिए टोल फ्री है, हालांकि आप इस नंबर पे कॉल सकते हो। तो ये राष्ट्रीय उपभोक्ता हेल्पलाइन नंबर है, चीजें क्लियर सर। तो यहां से आपका जो है ना चैप्टर बाबू मेरे फिनिश होता है, ठीक है। और आपको शिकायत करने के लिए मैं बता दूं आपको एक रुपये की खर्च बाबू मेरे नहीं लगती है, मैं बता दूं, ठीक है ना।
आपसे प्रश्न पूछा जाता है कितने रुपए का खर्च लगता है, तो एक रुपए का भी खर्च बाबू मेरे आपको नहीं लगता है शिकायत करने में, ठीक है। तो शिकायत आप कर सकते हो, ठीक है ना, आपसे प्रश्न पूछा जाता है। ओके, तो इसी के साथ बाबू मेरे अपना चैप्टर जो है ना वो हो जाता है फिनिश्ड। क्या हो जाता है सर, अपना चैप्टर का हो जाता है सर द एंड हो जाता है, ठीक है। अब हम आएंगे तो करवाएंगे। और सबसे महत्वपूर्ण बात कि आज संस्कृत की क्लास यही होगी, सबसे महत्वपूर्ण बात कि आज संस्कृत की क्लास जो है ना वो नहीं होगी। ओके बाबू मेरे, तो चलिए जब संस्कृत की क्लास बाबू मेरे आज नहीं होगी क्योंकि हम अभी घर पे हैं, ठीक है, तो आ, फिर हम लोग संस्कृत की क्लास और रात को जो साढ़े नौ बजे वाली क्लास है वो भी आज नहीं होगी, ठीक है सर। तो चलिए तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद सर, और गुड नाइट, शुभ रात्रि। फिर मिलेंगे सर हम लोग कल सुबह में, तब तक के लिए bye bye, take care, good night, thank you. हाँ, किसी प्रकार का अगर इसमें दिक्कत होगा तो हम अगले दिन आएंगे तो आप अपना दुख दर्द कह सकते हो, ठीक है, हम उसको फिर से समझा देंगे। मैं फिर से बोल रहा हूँ, अगर किसी प्रकार का इसमें दिक्कत होगा तो आपको जो भी दुख दर्द होगा है ना, आप कहना अगले दिन, हम आपको समझा देंगे। Okay, thank you.